Food incharge, मैं हूं आपकी Food Incharge और आपकी Food Incharge आपके लिए लेकर आई है South Indian style idli sambar ki recipe, जो अब ठंड के दिनों में भी बनाना होगा बिल्कुल आसान। इसमें इडली बैटर फर्मेंट करने की एक ख़ास ट्रिक बताई गई है, जिससे आपकी इडली काफ़ी सॉफ्ट और जालीदार बनेगी, जो मुंह में जाते ही घुल जाए, खाते ही लोग आपकी तारीफ़ करने लगेंगे। चलिए बनाते हैं idli sambar ki recipe South Indian style में खास ट्रिक के साथ। इसी इसके लिए हमें चाहिए होगा चावल। तो आप कोई भी एक कप मेज़र कर लें और उससे ही आप मेज़र करके चावल और दाल लें। तो ये मैंने लिया है चावल और ये मैंने लिया है दाल। तो दो कप हम लेंगे चावल और साथ ही हमने लेंगे एक कप दाल। तो आज मैं इडली सांभर मूंग के दाल के बना रही हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि उड़द के दाल सभी लोग नहीं खाते हैं। और ये एक चम्मच हमने लिया है मेथी के दाने, ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो इन सभी को मैंने रात को ही भिगो कर रख दिया था और इसे अभी हमने साफ़ करके अच्छी तरह से ले लिया है। तो अब हम इसे मिक्सर ग्राइंडर जार में डाल करके इसका एक अच्छा सा स्मूथ सा बैटर तैयार करेंगे।
इन चीज़ों को हम मिक्सर जार में डाल लेते हैं और ज़रूरत पड़ने पर हम इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे। तो अभी मैं इसे ऐसे पीस ले रही हूँ। तो आप ये देख सकते हैं हमारा जो बैटर है वो अच्छी तरह से पिस चुका है, काफ़ी स्मूथ सा बैटर हमारा तैयार हुआ है। मैंने इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड किया था। बिल्कुल इसी तरह का बैटर जो है हमें चाहिए। ये देख सकते हैं कितना स्मूथ सा बना है। तो अब हम इसे दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो आप बाउल लें तो थोड़ा बड़ा लें ताकि ये जब फर्मेंट हो तो हमारा बैटर बाहर ना निकले। ये देखिए बिल्कुल इस तरह का ही हमें चाहिए। तो मैंने सारे बैटर को बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है और अब हम इसे साइड कर देंगे। दूसरी तरफ हम लेंगे पोहे। पोहे तो आप सभी जानते ही होंगे, तो इसे भी हम एक कप ही लेंगे और इसे मैंने धो कर ले लिया है और इसे भी हम मिक्सर ग्राइंडर जार में डाल करके फ्रेंड्स इसका भी एक स्मूथ सा बैटर तैयार कर लेंगे। पोहे जो है वो हमारी इडली में बहुत ही अच्छा सा फ्लफीनेस लाते हैं और बिल्कुल स्मूथ से बनते हैं हमारे इडली। तो आप इडली बनाते समय पोहे का इस्तेमाल ज़रूर करें। तो इसे भी हम पीस लेते हैं। तो ये देख सकते हैं ये भी पिसा चुके हैं। अब हम इसे दाल चावल वाले बैटर में मिक्स कर देंगे।
इडली बनाने के लिए हमें इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान देना होता है, तभी हमारी इडली जो है वो काफ़ी जालीदार और सॉफ्ट बनते हैं, ऐसे कि मुंह में जाते ही घुल जाएं। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने सारे बैटर को एक साथ मिक्स कर लेना है और इसके बाद हम इसमें एक ख़ास इंग्रेडिएंट्स डालेंगे जिससे हमारी इडली का जो बैटर है वो काफ़ी जल्दी ही फर्मेंट हो जाएगा। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना आपको ज़रूरत हो आप उस हिसाब से इसमें नमक डाल दें। और ये रही हमारी ख़ास और मैजिकल इंग्रेडिएंट्स जिंजर। जी हाँ फ्रेंड्स, ये सभी के घर में मौजूद होती है और अगर आप अदरक का इस्तेमाल इडली फर्मेंट करने में करते हैं तो ये काफ़ी जल्दी
ये फर्मेंट हो जाती है और इसका टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो आप एक बार इस तरह से इस ट्रिक को अपना कर देखें, आपकी इडली काफ़ी जालीदार, सॉफ्ट और बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली बनेगी। और अब हम इसे ढक्कन लगाकर इसे हम रख देंगे साइड में। इससे पहले मैं आपको एक ट्रिक और बता देती हूँ।
कोई भी गर्म कपड़ा ले लें या फिर ब्लैंकेट अगर आपके घर में है तो आप उसे भी ले सकते हैं। तो मैंने ब्लैंकेट का इस्तेमाल किया है यहाँ पर। ब्लैंकेट को हमने बिछा दिया है और जो हमारा इडली बैटर का जो बर्तन था उसे हमने अच्छी तरह से इसे ढक दिया है और इसे हम किसी अच्छी जगह पे, सेफ जगह पे साइड में रख देंगे ताकि ये फर्मेंट आराम से हो जाए। तो आप इन दोनों ट्रिक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं फ्रेंड्स, और चाहें तो किसी एक ट्रिक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं आप, इसी तरह से आप बनाएं तो ठंडी के दिनों में आपकी जो इडली है वो काफ़ी अच्छी तरह से फर्मेंट होगी। तो चलिए, जब तक हमारी इडली बैटर फर्मेंट होती है हम बना लेते हैं सांभर। तो इसके लिए मैंने गैस के ऊपर कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच सरसों का तेल। साथ ही हमने डाले हैं तेज पत्ते और ये थोड़े से खड़े मूंग के दाल हमने लिए हैं आधी छोटी चम्मच, और आधी चम्मच से भी कम हमने लिए हैं राई, काली वाले सरसों जो होते हैं ना वही, और बहुत थोड़े से हमने जीरे लिए हैं और ये आधी चम्मच हमने लिए हैं चने के दाल। तो अब ये सारे चीज़ें चटक जाएं। उसके बाद हमने इसमें डाले हैं दो साबुत मिर्च और इनको हम अच्छी तरह से चटकने देते हैं। थोड़ा सा हम इसे चला लेते हैं।
इसके बाद हम इसमें डालेंगे करी लीव्स। तो करी लीव्स हमने इसमें डाल दी हैं, इसे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। इससे हमारे सांभर का जो फ्लेवर है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। और साथ ही हमने डाला है इसमें
आधी छोटी चम्मच जिंजर पेस्ट डाला है। आप चाहें तो जिंजर को क्रश कर करके ले सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे कुछ सब्जियां, तो आप अपने मनपसंद की कोई भी सब्ज़ी इस्तेमाल कर सकते हैं सांभर बनाने में। तो मैंने इसमें थोड़े से लौकी काट कर डाल दिए हैं, इसे बारीक बारीक ही काटिएगा फ्रेंड्स।
आधी छोटी चम्मच हमने इसमें डाला हल्दी का पाउडर और इसे भी हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। हमें इसे अच्छी तरह से भून लेना है। तब तक हमारी लौकी भी पक रही है और मसाले भी इसी के साथ भुना रहे हैं। हमें कोई अलग से मसाले वगैरह नहीं भूनने हैं। तो साथ ही हमने डाले थोड़े से फूल गोभी और ये थोड़े से मटर। आप अपने मनपसंद की कोई भी सब्ज़ी इसमें डाल सकते हैं और इसे भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे ताकि सब्ज़ी का जो कच्चापन है वो भी निकल जाए। तो ये देखिए, मैंने थोड़े से इसमें गरम मसाले डाले हैं आधी छोटी चम्मच। आप इस तरह से सांभर बनाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और ये थोड़े से हमने आधी छोटी चम्मच आमचूर का पाउडर लिया है। इससे हमारे सांभर में बहुत ही अच्छा सा खट्टा सा टेस्ट आता है। आज जो सांभर मैं बना रही हूँ ये होममेड सांभर के पाउडर से बना रही हूँ फ्रेंड्स, ये मेरे घर की बनी हुई है। तो आपको जितना भी सांभर बनाना है आप उतना सांभर पाउडर लें और उसे पानी में पहले से ही भिगो कर रख दें। तो ये देखिए, मैंने पहले से ही भिगो कर रख दिया था और इसे अब मैंने इसमें डाल दिया है। और इस ज़रूरत के हिसाब से आपको जितना थिकनेस चाहिए आप उतना इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने उसमें मुझे इतना ही चाहिए था थिकनेस, तो मैंने इतना पानी इसमें ऐड कर दिया है फ्रेंड्स। और इसमें मैंने डाल दिया है एक गुड़ की डली। इससे हमारे जो सांभर है उससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है, बिल्कुल डिफरेंट सा टेस्ट आता है मार्केट स्टाइल। तो आप इस तरह से बनाएं सांभर, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। हमने इसमें आमचूर पाउडर का इस्तेमाल किया है, गुड़ का इस्तेमाल किया है, तो ये बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग टेस्ट आ जाता है उभर कर पकने के बाद। और इसे अब हम थोड़े से अच्छे से बॉयल होने देंगे। तो ये देखिए इसमें अच्छा सा बॉयल आ चुका है और सब्जियां भी जो हैं वो अच्छी तरह से पक चुकी हैं, बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है। मुझे थोड़े से नमक इसमें कम लग रहे थे तो मैंने इसमें थोड़े से नमक और ऐड कर दिए हैं। तो आप इस तरह से सांभर ट्राई करें अपने घर में। और अब सांभर मसाले की जो रेसिपी है फ्रेंड्स वो मैं कल ही अपलोड कर दूंगी। तो इधर देखिए हमारा जो बैटर है इडली का वो भी अच्छी तरह से फर्मेंट हो चुका है। इसमें मैंने थोड़े से मीठे सोडे भी डाल दिए हैं, आप चाहें तो डालें वरना इसे आप स्किप करें। इससे भी आपका इडली बैटर काफ़ी अच्छी तरह से फर्मेंट हो जाएगा। मैंने आपको इसमें तीन ट्रिक बताए हैं फ्रेंड्स, आप इन तीनों में से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये मैंने ले लिया है इडली स्टैंड और मैं आज इडली कुकर में बनाऊंगी और साथ ही मैं बनाऊंगी कढ़ाई में, अप्पममेकर में। तो आप इस तरह से बनाएं, काफ़ी आसान हो जाता है। तो सबसे पहले मैं इडली फ्रेम में थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर दूंगी और बहुत थोड़ा थोड़ा सा हम इसमें बैटर डालेंगे। बैटर आप पूरा फुल करके ना डालें, नहीं तो ये बाहर निकल जाते हैं पकने के बाद। तो इसी तरह से हम इसमें थोड़े थोड़े से जगह छोड़ छोड़ करके ही बैटर डालेंगे। तो इसी तरह से मैंने सारे बैटर डाल लिए हैं सारे बैटर और अब हम इसकी पेंच को लगा देंगे। इधर मैंने गैस के ऊपर कुकर चढ़ा दी है और इसमें हम सेट कर लेते हैं इडली फ्रेम को। पानी हमें कुकर में उतना ही डालना है जितनी ज़रूरत हो, लेयर से ज़्यादा ऊपर पानी ना डालें वरना इडली जो है वो नीचे वाली स्टैंड की वो गीली हो सकती है। आप इस बात का भी ख़ास ध्यान रखें, ये भी एक ख़ास तरह की ट्रिक है फ्रेंड्स। तो इधर देखिए हमारी जो पानी है वो गर्म हो चुकी है। अब हमने इडली स्टैंड को कुकर के अंदर डाल देना है और इसकी लीड को लगा लेनी है। उससे पहले आप कुकर की ढक्कन की जो सी, सीटी होती है उसे आप ज़रूर से निकाल लें और इसे आप 10 मिनट ही पकाएं वरना इडली जो है वो टाइट सी हो जाएगी। दूसरी तरफ हम अप्पममेकर में बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने कढ़ाई में पानी डालकर रख दिया है और अप्पममेकर को अच्छी तरह से ग्रीस करके इसमें भी आप बैटर फिल कर लें और थोड़ा जगह छोड़ छोड़ करके ही आप इसमें बैटर फिल करें ताकि जब इडली हमारी राइज हो तो अच्छी तरह से सेट हो सके। तो ये देख सकते हैं आप, इसे मैं कढ़ाई के ऊपर इस तरह से रख दूंगी और ऊपर से हम लीड को लगा देंगे। तो आप इस तरह से बनाएं। अप्पममेकर में भी इडली काफ़ी शानदार बनती है और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती है देखने में हमारी मिनी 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 सी इडली। लेकिन इसमें दो मिनट टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है, तो आप इसके लिए बेफिक्र रहें। तो ये देखिए दस मिनट हो चुके हैं और इधर हमारी जो इडली है वो कुकर वाली वो बिल्कुल रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से राइज हुई है, बिल्कुल फूली फूली सी, जालीदार, सॉफ्ट और स्पंजी एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं कि हमारी इडली अच्छी तरह से पकी है कि नहीं। तो ये देखिए, मैं टूथपिक से लगा कर किस तरह से मैं चेक कर लूँगी। तो हमारी इडली अच्छी तरह से पक चुकी है, ये आप देख सकते हैं। हम इसे कुछ देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तब तक हम अप्पममेकर वाली भी इडली देख लेते हैं। ये भी बहुत अच्छी तरह से राइज हुई है, बिल्कुल फूली फूली सी आप देख सकते होंगे। और इसे भी हम चेक कर लेंगे, ये भी बनकर बिल्कुल हो चुकी है रेडी। तो चलिए अब हम इडली फ्रेम से इडली को निकाल लेते हैं। और इसके लिए मैंने पहले इसका पेंच खोल दिया है और इडली को मैं थोड़े से चाकू की मदद से थोड़ा सा स्क्रैप कर लूँगी साइड से, किनारे से। और ये देखिए, बहुत ही आराम से हमारी इडली जो है वो बाहर आ जाती है। बहुत ही ज़्यादा जालीदार, फ्लफ़ी और बहुत ही हल्की सी बनी है हमारी इडली। आप इस तरह से इडली बनाएं, मार्केट वाली इडली भी फेल हो जाएगी अगर आप इस तरह से इडली बनाएंगे तो। और बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान।
तो लीजिए, अब आप कभी भी इडली बनाएं और खाएं, अपने परिवार वालों को खिलाएं। कितनी जालीदार, कितनी सॉफ्ट और बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली हमारी इडली बनकर तैयार हुई है। आप इसी तरह से, इसी ट्रिक से इडली बनाएं फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है। आप देख सकते हैं इस वीडियो में। इधर हमारे अप्पममेकर वाले भी इडली बनकर हो चुके हैं रेडी। ये आप देख सकते हैं, ये भी कितने ज़्यादा फ्लफ़ी और कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। मैं आपको अच्छी तरह से इसे तोड़कर दिखला रही हूँ। ये देखिए, आपको कहीं इस तरह से तोड़कर नहीं दिखलाएंगे इडली को, बिल्कुल हल्के से दिखलाते हैं लोग, जैसे डर रहे हों। तो ये देखिए, मैंने इसे कटोरी में भी बनाया है, जो घर में जो जर्नल कटोरी होती है उसमें भी मैंने इसे बनाया है फ्रेंड्स। और इसे भी मैं आपको तोड़कर दिखला दे रही हूँ, कितने अच्छे जालीदार और बिल्कुल फ्लफ़ी सी हमारी इडली बनकर हुई है तैयार। तो आप अब अब आप किसी भी चीज़ में इडली बनाएं, आपकी इडली बिल्कुल परफेक्ट बनेगी अगर आप इस मेज़रमेंट से बनाएंगे तो। ये आप देख सकते हैं, मैंने तीन तरह से इडली आपको बनाकर दिखलाई है और फर्मेंटेशन की भी विधि मैंने आपको बताई है, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। तो अब कोई भी अपने घर में इडली बना सकता है बिना किसी झिझक, बिना किसी परेशानी, और इन्जॉय कर सकता है। तो मैंने इसे स्ट्रीट स्टाइल में सर्व किया है, जो बाहर में जो मिलते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से आप अपने मनचाहे स्टाइल में इसे सर्व कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है? अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो मेरे वीडियो को like, comment, share and subscribe ज़रूर करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। बेल आइकन दबाने से ये होगा कि मेरे वीडियो की नई नई नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहेगी। मैं आपके लिए नई नई वीडियोस लाती रहती हूँ। एंजॉय करें, सेफ रहें, सुरक्षित रहें। Take care.